प्यारे बच्चों, आज हम आपके लिए लाए हैं एक पोयम। पोयम का टाइटल है the butterfly and the kite. Writer हैं रेमंड विल्सन। Butterfly, butterfly का अर्थ होता है तितली, kite का अर्थ होता है पतंग। हिंदी के अनुसार यह दोनों शब्द स्त्रीलिंग है, यानी महिलाओं को निरूपित करता है, इसे महिला माना गया है। यह कविता बताएगी कि आज़ादी क्या है, गुलामी क्या है और आज़ादी और गुलामी में अंतर क्या है। देर न करते हुए अब पोएम शुरू करते हैं। Taller than the hills or trees, a paper kite dancing upon the breeze looks down to earth and sees zigzagging to and fro, far far below, a butterfly in flight. ऊपर से व्याख्या करते हैं। Taller than the hills और ट्रीज, पहाड़ियों और पेड़ों से ऊंचा ऊंचा, पहाड़ियों एवं पेड़ों से ऊंचा ऊंचा, ए पेपर kite, एक कागज पतंग, डांसिंग अपॉन द ब्रिज, मंद हवा से, मंद हवा में खुद नृत्य कर रही है, मंद हवा में खुद नृत्य कर रही है। Looks down to earth and sees zigzagging to and fro. Zigzagging का अर्थ होता है घूम घूम कर नाचना। यह क्या कर रही है पतंग? यहाँ वहाँ घूम घूम कर नीचे धरती की ओर और समुद्र की ओर देखती है। यहाँ वहाँ घूम घूम कर नीचे धरती और समुद्र को देखती है। Far far below a butterfly in flight, काफी नीचे पतंग के, यानी पतंग बहुत ऊपर उड़ रही है और उसी के जस्ट नीचे कोई तितली वहां पे उड़ रही है। काफी नीचे एक तितली उड़ रही है।
तभी तक अहंकार पूर्वक आसमान में उड़ रही है। यहाँ पे कह रहा है कि still soaring haughtily the kite calls down, take a good look at me. Still soaring not haughtily the kite calls down, take a good look at me. Soaring का मतलब होता है उड़ना, यानी आसमान में कोई चीज़ उड़ रहा है तो उसको बोलते हैं सोरिंग। हाउटली का अर्थ होता है कि अहंकार पूर्वक। अभी तक अहंकार पूर्वक आसमान में उड़ रही है पतंग, नीचे बुलाते हुए कहती है take a good look at me, अच्छे से मेरी तरफ देखो। पतंग ऊपर से बुलाती हुई कर रही है, अच्छे से मेरी तरफ देखो। How would you like to be dancing you have the world. कह रहा है दुनिया की इतनी ऊंचाई पर तुम्हें कैसी लगती हूँ, दुनिया के इतनी ऊंचाई पर तुम्हें कैसी लगती हूँ। Wind swept and wild over country and towns, हवा से बिखरा हुआ और चक्कर खाते हुए, हवा से बिखरा हुआ चक्कर खाते हुए गांव एवं शहरों के ऊपर तुम्हें कैसी लगती हूँ। हवा से बिखरा हुआ और चक्कर खाते हुए गांव एवं शहरों के ऊपर तुम्हें कैसी लगती हूँ। ये पतंग ऊपर में उड़ रहा है और तितली को उसको नीचे होने का एहसास दिला रहा है कि तुम बहुत नीचे हो, तुम इतने ऊंचाई पर नहीं उड़ सकते हो। तो तुम बताओ कि जब इस दुनिया के ऊपर बहुत ही ऊंचा, बहुत ही ऊंचा मैं उड़ रही हूँ तो कैसी लग रही हूँ। Not one, not on your terms, कह रहा है not on your terms replied the butterfly. तितली जवाब देती है कि यह तुम्हारी बारी नहीं है। तितली जवाब देती है कि यह तुम्हारी बारी नहीं है। Puffed out with wind and pride, Can you not see you are tied. हवा और अहंकार से भरा हुआ, हवा और पुफ्ड विथ एंड प्राइड का अर्थ होता है हवा से, अहंकार से भरा हुआ, और इसमें विंड लगा हुआ है तो यहाँ पे होगा अर्थ हवा और अहंकार से भरा हुआ। तुम देख नहीं सकते कि तुम बंधे हो, तुम देख नहीं सकते हो कि तुम बंधे हो। Who wants to be the toy, कौन चाहता है, कौन चाहता है कि एक खिलौने की तरह बंधे रहें। कह रहा है who wants to be the toy of a stupid boy, कौन चाहता है कि एक मूर्ख लड़का का हाथ का खिलौना बन जाए। Better go free than go high, कह रहा है यहाँ पे ऊंचा जाने से बेहतर है कि मुक्त होकर के, आज़ाद होकर के उड़ें। ऊंचा जाने से बेहतर है कि आज़ाद होकर के घूमें फिरें और अपनी ज़िंदगी का आनंद लें। क्योंकि यहाँ सबसे बड़ी देखने वाली बात यह है कि पतंग तो ऊंचाई भर उड़ता है, लेकिन वह किसी न किसी हाथ का कठपुतली बना होता है और वह जिस तरीके से चाहता है उस तरीके से उसको नचाता है। दूसरी मायने यह देखा जाए कि पतंग का यदि धागा टूट जाती है तो वह कहाँ पर जाके गिरेगी, किस अवस्था में रहेगी, यह पतंग को खुद नहीं पता है कि उसका अवस्था क्या होगा। उम्मीद है कि यह पोएम की व्याख्या आपको अच्छा लगा होगा। यदि अच्छा लगा तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।